और शुरू के प्रीसेंट एक तो सबसे बड़ी चीज़ और बहुत ही प्यारे प्रीसेंट्स हैं और लोकेशन के हिसाब से, इन्वेस्टमेंट के हिसाब से, कंस्ट्रक्शन के हिसाब से, लिविंग के हिसाब से इससे अच्छे प्रीसेंट 125 स्क्वायर यार्ड्स के अभी तक पूरे bahria town karachi में नहीं है। तो इन अस्सलाम वालेकुम, the address real estate and builders के प्लेटफॉर्म पर मैं उसामा हबीब अंसारी एक दफ़ा फिर अपने इन्वेस्टर्स को, अपने क्लाइंट्स को खुश आमदीद करता हूँ अपने चैनल पर। और हम डील करते हैं, जैसा कि आपको पता है, bahria town karachi, taiser town scheme 45, dha city karachi, scheme 33 और scheme 45 की तमाम लीगल सोसाइटीज़ को अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग डील करते हैं और अपने इन्वेस्टर्स की इन्वेस्टमेंट को महफूज जगह पर इन्वेस्टमेंट करते हैं कि उनकी जो इन्वेस्टमेंट है वो महफूज रहे, वो सेव रहे। और कोशिश हमारी यही होती है कि उनको अच्छा रिटर्न मिले, चाहे वो किसी भी सोसाइटी में हम लोग इन्वेस्टमेंट करवाएं। तो आज मैं बात करने लगा हूँ bahria town karachi और Current Market Scenario यहाँ पर इस टाइम क्या चल रहा है और क्या इस टाइम इन्वेस्टमेंट करना यहाँ पर बनता है कि नहीं बनता। बहुत सी क्वेरीज, बहुत से सवालात, बहुत से इन्वेस्टर्स की जो कंफ्यूजन है उनको, वो सिर्फ इसी उस पर है कि रेट तो बहुत नीचे जा चुके हैं, बहुत ज़्यादा नीचे जा चुके हैं। अगर स्पेशली मैं बात करूँ आ, सारे ही प्लॉट्स की, स्पेशली अगर मैं 125 की बात करूं, चाहे मैं 250 की बात करूं या 500 प्लॉट्स के 500 स्क्वायर यार्ड्स के प्लॉट्स की बात करूं, तो सब नीचे जा चुका है इस वक्त। हाँ, अलबत्ता जो बिल्ड प्रॉपर्टी है, जैसे विलास हो गए या अपार्टमेंट्स हो गए, हाइट्स हो गए, जितनी भी बिल्ड प्रॉपर्टी है उस पर इतना कोई ख़ास इस टाइम असर नहीं पड़ा है। लेकिन जो रेजिडेंशियल प्लॉट्स हैं, या अगर मैं कमर्शियल पर भी बोलूँ तो कमर्शियल पर भी इसका इम्पैक्ट आया है, लेकिन रेजिडेंशियल प्लॉट्स पर बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट आया है। 125 पर बहुत ज़्यादा आया है, 250 पर बहुत ज़्यादा आया है और 500 स्क्वायर यार्ड्स पर बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट आया है। तो इस सिनेरियो में क्या करना चाहिए, क्या इस मौके से फ़ायदा उठाना चाहिए या अभी और हमें होल्ड करना चाहिए कि कहीं ऐसा तो नहीं कि अभी अगर इन्वेस्टमेंट कर दें तो अगले दो चार छः महीने में मार्केट मज़ीद डाउन हो जाए, या अगर हम इन्वेस्टमेंट नहीं करते तो क्या अगले महीने दिसंबर, जनवरी या फेब या 2023 में मार्केट के ऊपर जाने के चांसेस ज़्यादा हैं या मज़ीद नीचे जाने के चांसेस ज़्यादा हैं। ये सारी बातें मैं अपनी इस वीडियो में कवर करता हूँ और मैं कोशिश करूँगा कि मैं <clears throat> इस चीज़ पर बात करूँ कि देखें, मैं मार्केट तो बहुत नीचे जा चुकी है, इसमें कोई दो राय नहीं है, ठीक है। अगर bahria town karachi की हम किसी भी उसको हम प्रीसेंट को ले लेते हैं, स्पेशली रेजिडेंशियल प्लॉट्स में, फिर चाहे वो आ, पीछे के प्रीसेंट्स हों या फ्रंट के सेक्टर या फ्रंट के प्रीसेंट्स हों, मार्केट तो हर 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 उसमें इस टाइम नीचे जा चुकी है। हाँ, अगर मैं फ़ेज़ वन की बात करूँ जिसके अंदर अली ब्लॉक, परसेंट पंद्रह, परसेंट फोर्टीन ये सब आ चुके हैं, अगर मैं उसकी बात करूँ तो उसमें इतना ज़्यादा डाउन नहीं आया है, ठीक है। दस से पंद्रह, दस से बारह लाख का उसमें रेट में डिक्रीज़ हुआ है, बिल्कुल हुआ है। अच्छे जो प्लॉट्स हैं मैं उनकी बात कर रहा हूँ, दस से बारह लाख का उनमें रेट की डिक्रीज़ आया है। लेकिन जो <clears throat> पीछे के जो प्रीसेंट्स हैं, परसेंट ट्वेंटी सिक्स ए हो गया, परसेंट अट्ठाईस हो गया, परसेंट थर्टी वन हो गया, पच्चीस हो गया, चौबीस हो गया, परसेंट ट्वेंटी थ्री हो गया, इन प्रीसेंट्स में बहुत ज़्यादा डिफरेंस आया है। परसेंट फिफ्टीन है, फिफ्टीन बी में बहुत ज़्यादा है, क्योंकि ये ज़्यादातर नॉन डेवलप हैं और पूरी तरह से तो नहीं बोलेंगे लेकिन कुछ हिस्सा इनका नॉन डेवलप है। पूरी तरह से यहाँ पर कंस्ट्रक्शन शुरू नहीं हुई है, पूरी तरह से आबादी नहीं हुई है, तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा इस टाइम फ़र्क आया है और रेट काफ़ी नीचे जा जा चुके हैं। दस से पंद्रह लाख का जंप आया, जो है दस से पंद्रह लाख इसके रेट नीचे आया। तो हमें अभी क्या करना चाहिए कि मार्केट मज़ीद नीचे जाती है या नहीं जाती। देखें, अगर हम bahria town karachi की हिस्ट्री देखें, आपको याद होगा दो हज़ार अगर मैं बात करूँ उन्नीस की मैं बात करूँ, दो हज़ार अट्ठारह उन्नीस की अगर मैं बात करूँ तो उस टाइम भी मार्केट काफ़ी नीचे थी। और अगर मैं अट्ठारह की बात करूँ तो उस टाइम तो bahria town karachi के ऊपर सुप्रीम कोर्ट का केस चल रहा था और मेरा ख़्याल से उस टाइम मार्केट जितनी नीचे थी इस टाइम वो सिचुएशन फ़िलहाल नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। उस टाइम सूरत हाल कुछ और थी, इन्वेस्टर का नामो निशान नहीं था, मार्केट में सिर्फ सेलिंग ही सेलिंग थी और उस सेलिंग पर भी बायर स्टैंड नहीं करता था, इवन कि डीलर भी उस टाइम बायर नहीं था। अभी तो फिर भी है कि अगर आप मार्केट से कोई कम रेट में चीज़ सेल आउट करने पर लगाते हैं और वो कोई चांस वाली चीज़ होती है या अट्रैक्टिव लोकेशन की चीज़ होती है तो इन्वेस्टर नहीं तो एटलीस्ट डीलर तो वो प्लॉट परचेज़ कर लेता है। लेकिन उस टाइम जो सिचुएशन थी दो हज़ार अट्ठारह की सुप्रीम कोर्ट के केस के टाइम पे, उस टाइम तो डीलर भी हाथ नहीं डाल रहे थे और प्लॉट तकरीबन यूँ समझ लें कि फोर्टी थर्टी परसेंट नीचे आ गए थे, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट प्लॉट नीचे आ गए थे। क्योंकि अगर मैं फॉर एग्जांपल दूँ परसेंट पंद्रह की अगर मैं बात करूँ, अली ब्लॉक की मैं बात करूँ, परसेंट फोर्टीन की मैं बात करूँ, ये तीन ऐसे प्रीसेंट हैं जो कि one twenty five five square yards की क्रीम है। ये क्रीम है और शुरू के प्रीसेंट है एक तो सबसे बड़ी चीज़, और बहुत ही प्यारे प्रीसेंट्स हैं और लोकेशन के हिसाब से, इन्वेस्टमेंट के हिसाब से, कंस्ट्रक्शन के हिसाब से, लिविंग के हिसाब से इससे अच्छे प्रीसेंट 125 स्क्वायर यार्ड्स के अभी तक पूरे bahria town karachi में नहीं है। तो इन प्रीसेंट पर भी इतना ज़्यादा इम्पैक्ट आया था कि तकरीबन पच्चीस पच्चीस लाख में, छब्बीस छब्बीस लाख पे प्लॉट आ गए थे सुप्रीम कोर्ट के टाइम पे और कोई इन्वेस्टर नहीं था, कोई बायर नहीं था लेने वाला। तो देखिए वो वक्त भी गुजर गया। फिर हमने देखा 2020 आया जो कि कोविड का था। 2020 के गुजरने के फ़ौरन बाद ही आ, 2021 आया और 2021 में सब गवाह हैं, सबने देखा है कि क्या तेज़ी आई थी और कहाँ से कहाँ जा चुके थे रेट 2021 में। वन ट्वेंटी फाइव स्क्वायर यार्ड्स की ही अगर मैं बात करूँ तो डबल से ट्रिपल हो चुके थे। जो प्लॉट अगर पंद्रह में पंद्रह बी की बात करूँ, जो लाख जो प्लॉट अट्ठारह उन्नीस लाख में आ गए थे, सत्रह लाख में आ गए थे, परसेंट पंद्रह है पंद्रह बी के, 2021 में वही प्लॉट वही प्लॉट तकरीबन पचपन लाख पैंसठ लाख में ट्रेडिंग हुई है और अच्छे प्लॉट साठ पैंसठ लाख से से नीचे हमें नहीं मिल रहे थे तेज़ी में 2021 के। तो देखिए सारी बात होती है वक्त की। जिस टाइम लोगों ने उस वक्त इन्वेस्टमेंट करी 2019 में, सुप्रीम कोर्ट के टाइम में 2018-19 में जिसने इन्वेस्टमेंट करी वो उसने दोनों हाथों से प्रॉफिट समेटा, दोनों हाथों से उसने कमाया। लेकिन बात यह है कि सारी बात होती है रिस्क की कि कौन किस टाइम पे रिस्क लेता है। उस टाइम जिसने रिस्क लिया, सब्र करा, उसी ने उसका फल खाया है, सीधी बात है। जिसने नहीं लिया वो लोग यही सोचते रहे कि यार हमने नहीं कर पाया। क्योंकि देखें हमेशा सिचुएशन एक जैसी नहीं रहती है, वक्त के साथ चीज़ें बदलती हैं, वक्त के साथ चीज़ों में चेंजिंग आती है, हालात एक जैसे नहीं होते। हमारी तरह हमारे इस प्रॉपर्टी इंडस्ट्री में, REAL ESTATE की इंडस्ट्री में एक बहुत ही बुरी चीज़ है कि जब मार्केट नीचे होती है तो हर तरफ उस मार्केट की नेगेटिविटी ही फैलाई जाती है। इसी तरह जब मार्केट पॉजिटिव जाती है तो हर जगह पॉजिटिविटी फैलाई जाती है कि जैसे वो मार्केट कभी नीचे नहीं आएगी, लेकिन जो चीज़ ऊपर गई उसने नीचे भी आना है और जो चीज़ नीचे है तो उसने कभी ना कभी ऊपर भी जाना है। तो हालात कभी भी एक जगह एक जैसे नहीं होते और एक जैसी सिचुएशन कभी भी नहीं होती, वक्त के साथ चीज़ें बदलती हैं। तो कहना और बताने के मकसद और इतनी सारी हिस्ट्री और इतनी सारी बातें करने का आपसे कहना मकसद यह है कि देखें इन्वेस्टमेंट आप करें, राइट टाइम है इन्वेस्टमेंट करने का। अब आप वही बात है कि रिस्क लेते हैं तो आप कमाएंगे, जो आप रिस्क लेंगे, आप रिस्क लेके कोई चीज़ बाय करेंगे तो उसका प्रॉफिट भी आप कमाएंगे, मैं नहीं कमाऊंगा, ठीक है ना। आप इन्वेस्टमेंट करेंगे तो आपने कमाना है, उसका प्रॉफिट भी आपने कमाना है। ऐसा नहीं कि मेरे कहने पे अगर आप इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो कल को प्रॉफिट होगा तो उस प्रॉफिट में से आप मुझे हिस्सा देंगे कि जी उसामा भाई ने के कहने पर हमने इन्वेस्टमेंट करी थी और जी प्रॉफिट कमाया है तो इसका हिस्सा हम थोड़ा सा उसामा उसामा साहब को भी देते हैं। तो देखिए ऐसा तो नहीं होना ना। तो मेरे कहने पर इन्वेस्टमेंट आप लोग करें, इन्वेस्टमेंट आपकी सिक्योर रहेगी इंशाल्लाह। हालात हैं, मसले मसाइल हैं, टेंशन है, परेशानी है, सब चीज़ें गुजर जाएगा, ये वक्त गुजर जाएगा, एक जैसे नहीं रहता।
तो इस टाइम आप इन्वेस्टमेंट करेंगे, प्रॉफिट आपको होना है, आपकी फैमिली को होना है, आपके बच्चों को होना है। तो 125 में इन्वेस्टमेंट करें, 250 में करें, 500 में करें, कहीं पे भी करें, कोशिश करें अच्छी लोकेशन पे जाएं। डिप्रेशंस वाले प्लॉट और जो बिल्कुल ही बेकार लोकेशंस हों, जो बिल्कुल खड्डे वाली जगह हो, वहाँ पे ना जाएं। कोशिश करें अच्छी लोकेशन के प्लॉट उठाएं, क्योंकि इस टाइम अच्छी लोकेशन के प्लॉट उठाने का टाइम है। तेज़ मार्केट में जब रेट इंक्रीज़ हो जाते हैं, अच्छे प्लॉट नहीं मिलते हैं, फिर इवन वो कोई भी कैटेगरी हो, कॉर्नर हो, पारफेस हो, बड़े रोड का कोई भी प्लॉट हो, तो वो तेज़ी में नहीं मिलता। तो ये बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके पास है कि इन्वेस्टमेंट करें, अच्छे प्लॉट में करें और इसका फ़ायदा आपको ख़ुद होगा। तो मज़ीद कोई मालूमात के लिए, मज़ीद कोई प्लॉट की क्वेरी के लिए आप मेरे नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। अपनी वीडियो को मैं यही एंड करता हूँ। उम्मीद करता हूँ बहुत सी चीज़ें आपको समझ आई होंगी। मार्केट बहुत नीचे जा चुकी है, मज़ीद नीचे जाने के चांसेस बहुत कम हैं। तो ये है कि मार्केट ने इंशाल्लाह ऊपर जाना है और बहुत जल्दी ऊपर जाना है। कब जाना है ये अल्लाह को बेहतर मालूम है। हम सिर्फ मार्केट में बैठ के एनालिसिस दे सकते हैं और वर्किंग कर सकते हैं। तो अगर आपने इन्वेस्टमेंट करनी है तो अच्छी अपॉर्चुनिटी है आपके पास, इन्वेस्टमेंट करें, इंशाल्लाह आपको ज़रूर इसका फ़ायदा होगा। तो अपनी वीडियो को मैं यहीं एंड करता हूँ। नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई मालूमात के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होंगे। तब तक अपना बहुत ही ख़याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।